बार्ती जन्ता पार्टी की रास्टे अधाचेपी नड़ा ने देशवाश्यों के नाम खुला पत्र लिख कर मोधी सरकार की आठ वर्षों के अपलब्धियों को सामने रखा इसके साथ ही वोट बैंक तुष्टिकरण की राजनेती करने का आरोप लगा विरोधी दलों पर तीखा निशाना भी साथा उन्होंने देशवाश्यों के नाम अपने खुले पत्र में आगे की सोश ने 2047 में भारत के लिए योजना तयार करने का अपल भी किया उन्होंने देशवाश्यों से इसे लेकर योजना बनाने की गुजारिस भी की कि जब हम 2047 में स्वतंत्रता के सो वर्ष पूरे करेंगे तो देश कैसा होगा राजनिर्मान की पक्रिया में देश के युवाँ के सक्रे योगदान की भी मांग करते हुए उन्होंने कहा कि भारत के युवा अफसर चाते हैं नाखी बाधा इसके साथ ही नड़ा ने विरोधी दलो द्वारा लिखे गए सरित अपील वाले पत्र को लेकर कॉंग्रेस लेक्ट त्रिण मूल कॉंग्रेस सहित अली विरोधी दलो पर निशाना सारते हुए कहा कि पिछले आठ वर्षों में भारत का हर छेतर में तेजी से विकास हुआ ह विरोधी के खिलाब भारत की लड़ाई को दुनिया ने सरहा है आज दुनिया भर की नज़रे भारत पर लगी हुई है लड़ा ने अपने पत्र में आगे लिखा है कि देज की राजनीती पिछने आठ वर्षों में तेजी से बद्दी है अब बोर्ट पैंक देज को बातने वारी सुष्ची करन एवं चनात माख राजनेती काम नहीं करनी गिरोड रिपोर्ट आइप अन्य प्रूपर्ट जी